कैसे कैसे ज़िंदा बच के आई हूँ वो मैं जान रही हूँ। क्या ज़रूरत है आपको मेरे और मुझे बिक्कू को गंवाने के लिए? मैं तो उठ ही नहीं रही थी मंच पे। लव वाला नहीं सुनना था, प्यार नहीं सुनना था, तो बोले होते, भक्ति जागरणे गाए होते हम लोग।
anupma yadav के साथ मारपीट होता है,
भाई में मेरे कपड़े तक फाड़ दिए, मेरे भाइयों को मारा गया। वहाँ के मुखिया जो है गन लखा है मेरे यहाँ माथे पर, उसने कहा कि सुनो ने भूमिहार ही हो, तोरा मार देबू पते नहीं चलतो कहाँ तू जय
क्या anupma yadav के लिए पवन-खेसारी से लेकर कोई साथ दिया है, फोन किया, ट्वीट किया?
लीजिए जिसके भी साथ गलत होता है ये लोग कभी पूछने नहीं आते ना।
कौन कौन से कलाकार हैं जिनका कॉल आया होगा आपके पास?
किसी क्या नहीं आया मेरे पास कॉल।
जब मारपीट हुआ तो सबसे पहले आपका कोई गार्ड था, उसने कोई बच्चा को मारा, उसके बाद में ये चीजें आरोप लग रहा है।
नहीं, ये चीज़ें गलत है। आप किसी के गांव में जाएंगे तो आप किसी को मारने जाएंगे?
आप पहले क्लियर कर दी थी कि बिक्कू के साथ गाना नहीं गाना है,
माइक में भी आप देखिए उनके टोन, देखिए एक लाख चालीस हज़ार रुपये दिए तो तुमको गंवाएंगे, गाना पड़ेगा।
मतलब आपको भूमिहार शब्द बार बार बोल के बोला गया कि ये भूमिहार का गांव है,
भूमिहार के गांव में बांध के रख लेंगे ना तो कोई बोलेगा नहीं, मार के ही गाड़ देंगे, कोई बोलेगा नहीं।
जान बचाई, जान भी बचना वहां पे मुश्किल था क्या?
बहुत मुश्किल था, ये पूरा कट गया है ये बिक्कू जी का।
जहां प्रोग्राम करने गई थी उसके बाद एस सी एस टी जो है वो मामला सब कुछ दर्ज हुआ, इसमें क्या कुछ अपडेट है?
आ, उन्होंने बेफिजूल का एस सी एस टी का मामला मेरे ऊपर दर्ज किया।
क्या लगता है कि एक सोची समझी साजिश के तहत ऐसा किया है
बिल्कुल, क्योंकि मैंने पहले ही मना कर दिया था कि मैं पैसे वापस कर दूंगी अगर आप, अगर बिक्कू जी के साथ मेरा डुएट हुआ तो।
कि भोजपुरी के कलाकार के साथ मारपीट होता है, छेड़छाड़ होता है, इसके बाद ही भोजपुरी के कलाकार शांत?
जब इनका अपने घर पे पड़ता है ना तब ये लोग आवाज़ उठाते हैं। ये आज हमें डरा रहे हैं बंदूक की नोक पे, कल हमें जान से भी मार देंगे हम।
देखिए 14 तारीख की और आज जब भोजपुरी की जाने माने सिंगर anupma yadav Nawada के नारो मुरार में जाती है स्टेज शो करने के लिए, और इस दौरान इनके साथ क्या कुछ हुआ आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा कि कैसे anupma yadav के साथ मारपीट होता है, छेड़छाड़ होता है, और इसके बाद तमाम तरीके का आरोप जो है उस पक्ष के द्वारा भी लगाया गया है। anupma yadav भी जो है लगातार एक जाति को जो है टारगेट कर रही है। बाकी क्या कुछ मामला है, इस मामले को लेकर विस्तार से इनसे हम बात करेंगे। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
अच्छा, ये बताइए कि Nawada के नारो मुरार गांव में आप गई थी स्टेज शो करने के लिए, इस दौरान आपके साथ हम सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि क्या कुछ हुआ, क्योंकि बहुत सारा बातें जो है सोशल मीडिया पर वो देखने को मिल रहा है।
आ, जैसे मैं हमेशा जाती हूँ उस तरीके से मैं चौदह तारीख को भी गई थी कार्यक्रम करने, और इस कार्यक्रम के दौरान वहाँ के मुखिया जो है उन्होंने बहुत क्रूर बिहेव किया मेरे साथ। पहले तो ऐसा नहीं लगा कि वो ऐसा करेंगे, लेकिन जाते जाते उन्होंने अपना धौंस दिखाया कि पैसा दिए हैं तो गंवाएंगे।
अच्छा
और मैं दस साढ़े दस के बीच में मंच पे पहुंच गई थी और तीन चालीस पे मंच पे जब उतरी मंच से, तो पहले तो मैंने बोला था कि मैं बिक्कू जी के साथ डुएट नहीं करूँगी,
अच्छा, पहले से मतलब आप बोली थी कि बिक्कू जी के साथ मुझे मंच पे एक साथ नहीं गवाना है, ये चीजें पहले ही आप क्लियर कर दी।
नहीं गवाना है। हाँ, पहले क्लियर कर दिया था और उनका मैसेज का स्क्रीनशॉट भी है।
तो इसके बाद ही फिर स्टेज पर, अ, बोला गया क्या कि ऐसा दोनों के साथ?
दिखा रहे थे कि एक लाख चालीस हज़ार रुपये दिए तो तुमको गंवाएंगे, गाना पड़ेगा।
हाँ,
और माइक में भी आप देखिए उनके टोन कि अनुपमा जी, अनुपमा जी सुनिए ना, बड़े अजीब कलाकार।
हाँ,
मैं उनकी बातों को नहीं ध्यान दे रही थी।
उसके बाद मेरे भाइयों को धमकाया गया कि साथ में डुएट गाना ही पड़ेगा। उसके बाद धमकाने के बाद मैं कैसे कैसे करके तीन चालीस तक हम और बिक्कू मिल करके गाना गाए, अकेले भी गाए, साथ में भी।
अच्छा, मतलब आप, आप पहले क्लियर कर दी थी कि बिक्कू के साथ गाना नहीं गाना है, फिर भी जब लोग लगातार बोले कि नहीं एक साथ गाना गाना है तो फिर भी आप गाना गाई साथ।
नहीं गाना है। धमकी देने लगे, धमकी देने लगे मेरे भाई को कि जाने नहीं देंगे सही सलामत अगर नहीं गाएगी तो, पैसा दिए।
अच्छा, हाँ, इस तरीके का बात बोला जा रहा था कि यहीं पे यहाँ से जाने नहीं देंगे।
जी, और उसके बाद जो है कि फिर कैसे कैसे करके गए तो तीन चालीस पर हम निकलने लगे।
हाँ,
बिक्कू ने कहा कि अनुपमा को बहुत दूर जाना है तो अनुपमा जाएगी, बाकी हम अमित और भीम उम सब लोग हैं अपना गाएंगे, उसके बाद निकल जाएंगे।
हम्म, हम्म,
तो मुखिया जी को अगर दो चार गाना और गवाना था तो मुझसे आके बोलते ना कि अनुपमा दो चार गाने आप और गा दीजिए।
हम्म,
वो जैसे ही मैं गाड़ी के पास पहुंची, ये लोग ये अपने और अपनी कमेटी के लोगों को बुलाकर, कुछ गांव वालों को बुला करके मेरी गाड़ी घेर ली गई।
हाँ,
मेरी गाड़ी पे बहुत, मेरी गाड़ी को क्षतिग्रस्त किया गया, मेरे भाइयों को मारा गया, शिव कुमार बिक्कू जी को मारा गया, मुझसे हाथापाई की गई। उसी हाथापाई में मेरे कपड़े तक फाड़ दिए गए अभिनव आनंद के द्वारा।
हम्म,
और उसके बाद मैं एकदम रोने लगी और मैं एकदम कांप रही थी।
हम्म। कहा ये भी, आप ये भी बोल रही थी कि कुछ समय तक गाड़ी में आप बेहोश भी हो गई थी।
उसके बाद जी, मैं गाड़ी में बेहोश हो गई थी।
हम्म।
इतना इतना मतलब सदमे की जैसे लग रहा था ये सारी चीज़ें। और उसके बाद जब मुझे होश आया तो धीरे-धीरे मेरी गाड़ी आगे की ओर निकलवाई जा रही थी।
अच्छा, आप चाहती जब आप 10 बजे से लेकर रात में 3 बजे सुबह तक लगातार गाना गाई तो एक डेढ़ घंटे और भी थोड़ा बहुत गाना गा सकती थी।
बिल्कुल मैं गा सकती थी अगर वो बातें मुझे बोली जाती तो।
हाँ,
तीन चालीस तक मैं गाई हूँ, तीन बजे तक नहीं, तीन चालीस तक गाई हूँ।
हाँ,
कलाकार का नियम है तीन घंटा, तीन घंटे से प्लस जा रहा था।
हाँ।
अगर मुझे प्रेम पूर्वक बोला जाता कि हाँ आप एक घंटा और गा दीजिए, आधे घंटे और, मैं गा देती। लेकिन अपने क्षेत्र के टीम के लोगों को बुला करके या अब खुद मुखिया के द्वारा आकर के अभद्र गालियाँ देना, गाली से बातें करना,
मतलब जब आप स्टेज पर लगातार गाना गा रही थी उस समय गालियां भी सुनने को मिल रहा था बाहर से।
नहीं, नहीं, उस समय नहीं मिल रहा था। जब मैं गाड़ी के पास अपने आई तब मुखिया जी और उनके कमेटी के द्वारा और कुछ गांव वालों के द्वारा मुझे जब घेरा गया तब।
हाँ, मतलब आपका कहना है कि साफ तौर पे वहां के जो मुखिया है वो अपना धौंस दिखा रहे थे।
हाँ।
वो ये भी कह रहे हैं कि जब मारपीट हुआ तो सबसे पहले आपका कोई गार्ड था, उसने कोई बच्चा को मारा, उसके बाद में ये चीजें आरोप लग रहा है।
नहीं, ये चीज़ें गलत है। आप किसी के गांव में जाएंगे तो आप किसी को मारने जाएंगे, ये बताइए।
हम्म।
और आप अगर किसी को मारे तो आपको कैसे पता कि वो पासवान का बेटा है या किसी और का बेटा है? आपको तो ये पता नहीं है। तो ऐसा नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि मेरे बाउंसर्स के द्वारा मारा गया या किसी को हानि पहुंचाई गई, ऐसा कुछ भी नहीं। हम लोग आराम से हम लोग अपने गाड़ी के पास आ गए थे। गाड़ी पे आन, गाड़ी के पास आने के बाद मुखिया ने लोगों को इकट्ठा करके और हम लोगों के साथ बदसलूकी की।
अच्छा, क्या लगता है कि एक सोची समझी साजिश के तहत ऐसा किया गया है या फिर आ, मतलब ये चीजें?
बिल्कुल। बिल्कुल, क्योंकि मैंने पहले ही मना कर दिया था कि मैं पैसे वापस कर दूंगी अगर आप, अगर बिक्कू जी के साथ मेरा डुएट हुआ तो। अभी मैं पैसे वापस, हो सकता है उसी खुन्नस में।
तो इससे पहले भी तो देखा जाता है कि आप लगातार शिव कुमार बिक्कू के साथ जो है स्टेज शो करती है, लेकिन अचानक से ऐसा क्या होता है कि आप ये सारा चीजें बोलती है कि नहीं?
वो मेरा वो मेरा पर्सनली मैटर है, वो मैं मीडिया में नहीं बताना चाहती। बस मैं मैंने उनसे उस कार्यक्रम में बोल दिया था कि मैं उनके साथ डुएट नहीं करूँगी और बिक्कू जी ने भी बोल दिया था कि हम दोनों साथ में नहीं गाएंगे, अगर भैया आपको कार्यक्रम करना हो तो आप अकेले अकेले करवाइए।
अच्छा, इस मामले के बाद जो है जैसे ही आपका सोशल मीडिया के माध्यम से पोस्ट करती है कि मैं Nawada में गई, वहाँ पर स्टेज शो के दौरान मुझे भूमिहार जाति के एक मुखिया के द्वारा जो है टारगेट किया गया, मेरे साथ मारपीट किया गया, छेड़छाड़ किया गया। इसके बाद सवाल ये खड़ा हो रहा है कि आपको बचाने के लिए भूमिहार से आते हैं शिव कुमार बिक्कू, वो आपके साथ है, लेकिन एक भूमिहार के चलते भूमिहार जाति के ऊपर कमेंट करना ये कहाँ तक सही है?
आ, आपने अगर मेरी पूरी पोस्ट पढ़ी होगी तो मैंने नीचे एक लाइन और भी लिखा है कि भूमिहार लोगों के द्वारा मुझे बहुत मान सम्मान हर कार्यक्रम में मिला है, पर पहली बार ऐसा हुआ है मेरे साथ। तो मैं सारे भूमिहार लोगों को टारगेट नहीं किया है मैंने, मैंने सिर्फ एक भूमिहार को टारगेट किया जिसने गन रखा है मेरे यहाँ माथे पर और उसने कहा कि सुनो ना भूमिहार ही हो, तोरा मार देबू पते नहीं चल तो कहाँ तू जैम ही, ठीक ना।
मतलब गन हाथ में था उस समय?
जी, उस समय उसके हाथ में गन था और वो मेरे भाई को धमका रहा था, धमकी दे रहा था और भूमिहार होने का दावा कर रहा था। तो मैंने बस उस चीज़ों को मैंने अपने पोस्ट के माध्यम से डाला है। बल्कि 90% कार्यक्रम मेरा भूमिहार समाज में होता है और भूमिहार समाज से मुझे बहुत प्यार मिलता है। ये एक भूमिहार की वजह से ऐसा मुझे डालने के लिए मजबूरी मजबूर किया गया।
मतलब आपको भूमिहार शब्द बार बार बोल के बोला गया कि ये भूमिहार का गांव है, भूमिहार है।
बिल्कुल, बार बार मुझे ये चीज़ बोला जा रहा था कि भूमिहार के गांव में बांध के रख लेंगे ना तो कोई बोलेगा नहीं, मार के ही गाड़ देंगे कोई बोलेगा नहीं। तो उनके द्वारा भूमिहार शब्द का यूज़ किया गया अपने आ, मतलब कि पावर को दिखाने के लिए कि मैं पावरफुल हूँ, मेरे गांव में आई हूँ, मैं भूमिहार हूँ। क्योंकि आज से पहले भी मैं 90% भूमिहार के गांव में गई हूँ, मेरे साथ कभी ऐसा नहीं, कभी नहीं।
कभी ऐसा नहीं हुआ है। अच्छा अनुपमा जी, ये बताइए कि आपके साथ पहली बार ऐसा हुआ है या फिर इससे पहले भी इतना बड़ा घटना हुआ?
ये मेरे साथ पहली बार हो रहा है जी।
पहली बार हुआ है। आ, आप ये भी कह रहे थे कि कैसे कैसे जान बचाई, जान भी बचना वहां पे मुश्किल था क्या?
बहुत मुश्किल था वहाँ पे, वहाँ से तो लोग जान से मारने की धमकी दे रहे थे मुझे, मुझे मेरे भाइयों को कि तुम्हें जान से मार देंगे। मैं कैसे कैसे जिंदा बच के आई हूँ वो मैं जान रही हूँ।
मतलब भगवान के भरोसे कहीं ना कहीं जिंदा बची।
बस बस भगवान के भरोसे।
एक लड़की के जीवन में खासकर जब वो कलाकार है तो कितने कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि इससे पहले भी देखा जाता है बिहार में जब बाहर की लड़कियां आती है स्टेज शो करने के लिए, प्रोग्राम करने के लिए, तो उनके साथ कभी बंदूक चलता है, कभी पैर में गोली लगता है, कभी हाथ में लगता है, ऐसा अनेकों बार मामला देखने को मिलता है। कितना मुश्किलों को फेस करना होता है।
बहुत मुश्किलों को फेस करना पड़ता है क्योंकि आप तो कलाकार हैं, आप तो कहीं जा रहे हैं तो आप लड़ाई करने तो जा नहीं रहे हैं, या आपको ये नहीं पता है कि वहाँ के लोग कैसे हैं। हम तो एक विश्वास और भरोसे पे जाते हैं। दूसरी बात, किसी ने आज तक इस चीज़ के लिए आवाज़ ही नहीं उठाई, चाहे किसी को गोली लगी, जिनको भी लगी गोली, बाकी आ, किसी को मंच पे कुछ बोल दिया जाता है या किसी को मंच पे कोई चीज़ कर, किसी ने आज तक आवाज़ नहीं उठाई। मैं ऐसी पहली लड़की हूँ जिसने मैंने इन सब चीज़ों पे आवाज़ उठाई है और मेरा साथ अभी कोई नहीं दे रहा है क्योंकि लोग डरते हैं सामने आने से, ऐसा ना हो, ये हो जाए, वो हो जाए। तो भाई कब तक डरोगे, कब तक अपनी इज्जत उतारते रहोगे, ये बताओ। कभी ना कभी तो सोशल मीडिया पे अपनी बात रखनी पड़ेगी ना। ठीक है, हमारा ये नहीं सुनेंगे, हमारा मीडिया सुनेगा, हमारा मीडिया से हमारे प्रशासन सुनेंगे, मुख्यमंत्री सुनेंगे, लेकिन हमें आवाज़ अपनी उठानी पड़ेगी क्योंकि आप अपने इज्जत और हक के लिए आप खुद लड़ सकते, कोई आपके लिए नहीं लड़ेगा।
घर के लोग कभी बोलते हैं कि भाई मत जाओ प्रोग्राम करने, क्यों ऐसा जा रही हो, इतना खतरा जोखिम, मतलब बहुत सारा चीज़ें हमेशा फेस करने को मिलता है।
हाँ, घर वाले भी बोलते हैं। अभी ये ये इस, इसके बाद तो लोग और भी बोल रहा है कि भाई आराम से दस रुपए में नून रोटी खाएंगे, लेकिन ऐसे कार्यक्रम में, में कभी मत जाना। मम्मी ने बोला कि ये सब चीज़ें मत करो, अच्छा नहीं। मैंने कहा मम्मी कब तक डरेंगे, ये आज हमें डरा रहे हैं बंदूक की नोक पे, कल हमें जान से भी मार देंगे, हम क्या कर पाएंगे। तो आज हम अपनी बात नहीं रखेंगे तो आज मेरे साथ हो रहा है, कल किसी भी ऐसी लड़की के साथ हो सकता है जो मुंह से अपने ना बोल पाए या ना कभी समाज में ऐसी चीज़ें रख पाए। तो आने वाले भविष्य के लिए तो किसी ना किसी को बोलना पड़ेगा।
आज से पहले देखिए भोजपुरी में देखा जाता है कि अनेकों कलाकार के साथ इस तरीके का घटना हो चुका है स्टेज पे, लेकिन इसके बाद भी भोजपुरी के कलाकार लोग शांत रहते हैं। क्या anupma yadav के लिए पवन खेसारी से लेकर कोई साथ दिया है, फोन किया, ट्वीट किया?
अभी नहीं, अभी
अभी कोई नहीं। क्या कारण है कि भोजपुरी के कलाकार के साथ मारपीट होता है, छेड़छाड़ होता है, इसके बाद भी भोजपुरी के कलाकार शांत?
जब इनका अपने घर पे पड़ता है ना तब ये लोग आवाज़ उठाते हैं। बाकी दूसरी बहन बेटी पड़ता है तो सिर्फ नाम के लिए होता है कि हमारा परिवार है, ये हमारी बहन है, ये हमारी दोस्त है, हमारी बेटी है, बाकी कोई किसी के लिए सामने नहीं आता है। जब इनका अपने परिवार पे पड़ता है तब ये लोग बोलते हैं, वैसे नहीं बोलते हैं।
हाँ, तो मतलब भोजपुरी में बस एक दूसरे के साथ काम करके दिखावा किया जाता है, लेकिन इसके बाद जो चीज़ें अगर किसी के साथ कोई मुसीबत में हो, परेशानी में हो, तो कोई साथ नहीं।
बस वही चीज़ है। ठीक है, आप सोशल मीडिया पे मत बोलिए कि अनुपमा मैं साथ हूँ।
हाँ।
आप अपने लोगों से फ़ोन करवा सकते हैं, आप अपने लोगों से बोल सकते हैं कि अनुपमा का भइल है, कुछ दिक्कत भइल है, आप ये बोल सकते हैं। ऐसा तो नहीं है कि आपको पता नहीं चला होगा, आपको तो पता चल गया होगा। तो लेकिन ना
कौन कौन से कलाकार है जिनका कॉल आया होगा आपके पास?
किसी क्या नहीं आया मेरे पास कॉल,
किसी कलाकार का कॉल नहीं आया।
नहीं।
आ, सोचिए कि कहा जाता है कि भोजपुरी जो है हमारा आगे बढ़ रहा है, लेकिन जरा सोचिए कि अगर मुझे लगता है कि बाकी इंडस्ट्री में इस तरीके का घटना होगा तो तमाम कलाकार जो है इसके लिए इकट्ठा हो जाते हैं, लेकिन भोजपुरी के एक कलाकार के साथ ऐसा घटना हुआ और इसके बाद कोई कलाकार जो है इनके सपोर्ट में सामने नहीं है।
कोई किसी के सपोर्ट में कोई सामने नहीं आता। ये गलतफहमी है लोगों की कि फलानवा है तो वो सामने आ रहे हैं। नहीं, जहाँ जिसका जिसका स्वार्थ जुड़ा है वही लोग सामने आते हैं, ऐसे कोई किसी के साथ नहीं खड़ा होता है। और इस बार मैं अकेले हूँ, चलिए लोगों ने ये साहस दिया है मुझे कि मैं अकेले भी लोगों से लड़ सकती हूँ, और मैंने हमेशा अकेले ही सारा काम किया है तो मैं अकेले लड़ सकती हूँ।
अच्छा, वहाँ पे जहाँ प्रोग्राम करने गई थी उसके बाद S T S T, S C S T जो है वो मामला सब कुछ दर्ज हुआ, इसमें क्या कुछ अपडेट है?
आ, उन्होंने बेफिजूल का एस सी एस टी का मामला मेरे ऊपर दर्ज किया, अपने मेरे एफ आई आर।
वो भी बहुत सारे आरोप लगा रहे हैं कि अच्छा से गाना नहीं गा रही थी, साथ नहीं गा रही थी, बैठी हुई थी, आके पैसा ली लेकिन डांस नहीं कर रही है, सभी चीज़ें।
डांस
डांस नहीं, गाना को लेकर।
तो वो भीम बताएंगे, भीम वहाँ के चश्मदीद गवाह थे।
वहाँ पे तो अ, कार्यक्रम बहुत अच्छा चला था।
हाँ,
करीब अ, ये बारह बजे चढ़ी थी क्योंकि अ, हम शुरुआत किए थे, नौ बजे से शुरुआत किए थे।
तो नौ बजे से हम एक घंटा गाए, फिर अमित आशिक जी चढ़े, उसके बाद दस बजे ये आई।
मतलब सबका गाने का शेड्यूल था कि इतना इतना समय तक गाना।
सबका शेड्यूल था पहले ही, फर्स्ट हम शुरू किए थे।
नहीं, मुझे 10 बजे मंच पे बुलाने के बाद भी मुझे माइक दिया गया 12 बजे, पहले बिक्कू जी गवाने के बाद 12 10 बजे ही मंच पे पहुँच, हाँ 12 बजे माइक दिया
अच्छा, आप 10 बजे ही मंच पे पहुंच गई थी, लेकिन 12 बजे आपको माइक मिला।
पहले अमित आशिक आ, मेरे बाद अमित आशिक जी गाए, तब तक बारह बज गया था, क्योंकि आ, मैं नौ नौ बजे न साढ़े नौ बजे के दरमियान हम कार्यक्रम स्टार्ट किए थे।
गया था।
खासकर अनुपमा जी, अ, वीडियो जो है, अ, जैसे कि आप बता रही हैं इसमें ये सामने आ रहा है, मतलब आप पहले से चाह रही थी कि मुझे शिव कुमार बिक्कू जी के साथ बिल्कुल काम नहीं करना, लेकिन वही लोग मुसीबत में जो है आपके साथ खड़े होते हैं। आपको लगता है कि अगर वो दो लोग नहीं होते तो आपके साथ कुछ और भी मतलब, अ, ज़्यादा बड़ा मामला हो सकता था?
देखिए, जो होना होता वो तो होता ही, चाहे वो रहते चाहे नहीं रहते, मगर वो जो मेरे लिए आए दौड़ करके मुझे प्रोटेक्ट करने के लिए, उनको भी चोट लगी और उनका भी चेन खींचा गया है गले का, क्योंकि वो पूरा निशान वो जा कर के थाने में दिखाएं, ये पूरा कट गया है ये बिक्कू जी का, उन्होंने दिखाया है।
उनको भी चोट लगा।
तो जहाँ तक बात है तो मुझे मेरे प्रोटेक्ट मुझे प्रोटेक्ट करने के लिए वो आए थे, मेरे पास आए थे और प्रोटेक्ट करने में ही उनको चोट लगी, क्योंकि वो लोग बोल रहे थे कि तू जाना, तोरा से ना है एकरा मरबू, मतलब मुझे और मेरे भाई को, तो प्रोटेक्ट करने के लिए आए थे वो। तो जहाँ तक बात रही कि वो एक इंसान होने के चलते, एक इंसानियत के नाते तो इंसान ऐसा करेगा ही अगर कलाकार पे पड़ रहा है तो।
इस घटना के बाद लोग एक और सवाल उठा रहे हैं कि आखिरकार स्टेज शो पर लाखों लोगों के सामने अपनी पूरी लाइफ स्टाइल को, अपनी कहानी को, अपने प्रेम कहानी को दिखाना बताना, ये कहाँ तक सही है?
नहीं, ऐसा बात नहीं है, आप पूरा स्टेज उठा करके देखिए, मैं गाना भी गा रही थी।
देखिए, जब भी आप जाती है स्टेज पर बिक्कू जी के साथ तो ये सब मामला ज़्यादा देखा जाता है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं, हम लोग की बॉन्डिंग बहुत अच्छी थी, तो हम लोग कभी नोक झोंक करते थे, कभी गाना गाते थे, कभी मैं उसको बोलती थी।
संगीत है, संगीत में होता ही है।
और आप लोग इंटरटेनमेंट के लिए ना जी मुझे बुलाते हैं। जब मैं तो ठीक है, अगर आपको लिए लव लव वाला नहीं सुनना था, प्यार नहीं सुनना था, तो बोले होते, भक्ति जागरणे गाए होते हम लोग, क्या ज़रूरत है डांसर बुलाने का मंच पे। उसके बाद भी जब मैंने मना कर दिया तो क्या ज़रूरत है, मैं शुरू में मैं मना करके आई थी, पूछिए मेरे पास स्क्रीनशॉट है, क्या ज़रूरत है आपको मेरे और मुझे बिक्कू को गंवाने के लिए, मैं तो उठ ही नहीं रही थी मंच पे, मैं तो आराम से बैठी थी।
तो पहले से
क्या ज़रूरत है आपको माइक में बोलने का कि अनुपमा बिक्कू साथ में गाएंगे, जब आपको लव वाला कुछ सुनना ही नहीं था तो। एक तो बड़ा क्यों नहीं आप माइक लेके बोले कि हम लोग आपका यहाँ लव,
पहले से चीज़ें बोल देना चाहिए कि नहीं कि, अ, इस तरीके से।
नहीं, जब आप माइक लेके बोले अनुपमा बिक्कू साथ में गाएंगे, जब आपको इतनी दिक्कत थी, आपके दर्शकों को इतनी दिक्कत थी, तो आप आके माइक में बोल देते कि आप लोग का लव लाइट सुनने नहीं है, आप लोग गाना गाइए। क्यों नहीं आप एक बार भी रोके? आज सोशल मीडिया में आके आप रोक रहे हैं।
अरे उनको विवाद करना था, वो विवाद विधायक बनना, हमसे बोल रहे हैं कि
उनको विधायक बनना था।
अच्छा, मुखिया जी को मतलब विधायक बनना।
हमसे कॉल करके बोल रहे हैं, हमको तो कंटिन्यू कॉल आ रहा है कि ताकि ये कुछ ना बोले कि ये कलाकार हमारे तरफ से रहे, हमारे तरफ से इंटरव्यू दे। तो जो सच्चाई है हम वही बोलेंगे, हम एक कलाकार हैं। और कहने का मतलब है कि हमारे पास कॉल किए, पहले कल ही कॉल किए थे हम, तो बोले कि जो हुआ सो ठीक ही हुआ, अभी मुखिया जी को विधायक से लड़ाना है, वायरल होना जरूरी।
अच्छा, इसलिए मतलब ये चीज़ें आपको पता चला ना।
हाँ, ये चीज़ें हमसे बोले हैं कॉल पे कि जो भइल तो ठीक है भइल, मुखिया जी के अगला साल चुनाव लड़ावेला है।
ऐसे ऐसे आदमी जब मुखिया बन के ऐसा करे तो विधायक बन के कितना गुंडागर्दी करेंगे, ये
गुंडागर्दी।
अच्छा, आपको लगता है anupma yadav जी जिस तरीके से आप pawan singh के साथ गाने में नजर आती है, उनके प्रचार में नजर आई और भी तमाम जगहों पर नजर आती है, अगर आज आप pawan singh के साथ इतना नहीं नजर आती तो खेसारी टीम के तरफ से भी आपको पूछा गया होता कि भाई आ, कैसे हुआ, क्यों हुआ ये सब?
भी लोग देख लें। अब मुझे नहीं पता कि वो लोगों ने क्यों नहीं पूछा या क्यों नहीं मेरे से बात करने की कोशिश की या फिर क्यों नहीं ऐसा हुआ। आप जहाँ भी किसी के भी साथ देख लीजिए, जिसके भी साथ गलत होता है, ये लोग कभी पूछने नहीं आते किसी को भी। आप किसी को उठा के पूछ लीजिए, क्या किसी ने किसी को पूछा है इन लोगों ने? ये लोग कभी किसी को नहीं पूछते हैं। बस जब इन लोगों को जब दुख होता है ना, तो ये लोग अपना दुख सुनाने के
तो आप तो आ, मतलब जब आ, समय रहता है सपोर्ट करने का तो आप लोग तो सपोर्ट करती है।
हम तो हमेशा करते हैं सपोर्ट। हम, हम देखिए जहाँ जिसको ज़रूरत पड़ती है हम ज़रूर बोलते हैं, ऐसा नहीं है। मगर जब आज मुझे ज़रूरत है तो लोगों ने बताया है कि दुनिया यही है, तो अब अगली बार से कोई किसी को सपोर्ट करने से पहले हज़ार बार सोचेगा।
हजार बार सोचेंगे कि ना किसको क्या सपोर्ट करना है। अच्छा, अंत तक ये सवाल होगा कि जैसे anupma yadav पहले निडरता के साथ जाके स्टेज शो कर रही थी, गाने गा रही थी, क्या अब उसी निडरता के साथ जाके आगे से स्टेज शो करेंगी?
बिल्कुल, मैं बिल्कुल निडर होकर मैं कार्यक्रम करूंगी, मैंने कुछ गलत नहीं किया। दूसरी बात ये कि नीतीश कुमार की सरकार से मैं एक ही चीज़ बोलूँगी कि जो भी ये चीज़ें आज मेरे साथ घटित हुई हैं, आगे ना घटित हो, इसके लिए महिलाओं के प्रति सुरक्षा की आप इंतज़ाम कीजिए कि महिलाएं सुरक्षित रहें।
बिल्कुल,
जो कलाकार आ रहे हैं किसी अदर स्टेट से, उनको आपके बिहार स्टेट में इज्जत मान सम्मान मिले। और मुझे तो जान से मारने की धमकी मिल रही थी, तो मुझे सिक्योरिटी दी जाए। मुझे और बिल्कुल, और मुझे और मेरे जैसे अन्य जितने भी कलाकार हैं, जितने भी सेलिब्रिटीज़ हैं, सबको एक आप सुरक्षा मुहैया कराइए।
जान से मारने की भी धमकी मिल रही है।
दूसरी चीज़ ये कि इस मामले पर जांच करवाइए और ये मुखिया से जुड़े जितने भी लोगों ने मेरे साथ ऐसा किया उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करवाइए।
आज चलिए, बाकी हमारे साथ आप जुड़ी इन सारी चीज़ें मामले को लेकर जानकारी दी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
तो ये मामला पूरा सॉर्ट आउट हो चुका है, मतलब
अभी कोई कार्रवाई अभी, अभी नहीं हो रही है, नहीं अभी नहीं, अभी नहीं, धीरे धीरे हो रही है।
कार्रवाई नहीं हुई है ना आज। चलिए, बाकी हमारे साथ भोजपुरी की जाने माने गायिका anupma yadav जी जुड़ी थी, जिनको लेकर आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा कि ये Nawada में गई थी प्रोग्राम करने के लिए, स्टेज शो करने के लिए, जहां पर इनके साथ छेड़छाड़ हुआ, इन, इनके साथ मारपीट हुआ। इसके बाद भी उधर से भी बहुत सारा आरोप लग रहा था, ये भी बहुत सारा आरोप लगा रही थी और इन सारे चीज़ों को लेकर मैंने इनसे बात किया। बाकी इस पूरे वीडियो को देखकर आप लोग क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें जरूर दें। आप हमारे साथ जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।